Hey what's up guys welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको सिखा रही हूँ LCM फाइंड आउट करना बाय डिवीजन मेथड 33 एंड 121 का। तो क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे लिखेंगे 33 कोमा 121 और अब इसके प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे। तो प्राइम फैक्टर जब भी स्टार्ट करते हैं फाइंड आउट करना, हम लोग लीस्ट नंबर से स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं हम यहाँ पे टू ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। तो अगर तो इन दोनों नंबर में से एक नंबर भी टू से डिवाइड हो रहा है तो हम यहाँ पे टू ले लेंगे। तो ये तो दोनों नंबर ही टू से डिवाइड नहीं हो रहे, मुझे कैसे पता है? ये देखें, ये रूल होता है चेक करने के लिए कोई नंबर टू से डिवाइड होता है कि नहीं होता। तो अगर किसी भी नंबर का लास्ट डेट ज़ीरो है या टू है या फोर है या सिक्स है या एट है, ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि वो नंबर टू से डिवाइड हो रहा है। तो थर्टी थ्री को चेक करेंगे, इसका लास्ट डेट चेक करें, थर्टी थ्री का थ्री है, इनमें से नहीं है तो ये नंबर टू से डिवाइड नहीं होगा। इसी तरह वन ट्वेंटी वन का लास्ट डेट वन है, इनमें से नहीं है तो ये नंबर भी टू से डिवाइड नहीं होगा। ये दोनों नंबर ही टू से डिवाइड नहीं हो रहे तो हम यहाँ पे टू नहीं ले सकते, ठीक है। अब हम यहाँ पे टू तो नहीं ले सकते, थ्री ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। तो ये नंबर तो थ्री से डिवाइड हो रहा है, हमें डायरेक्टली पता है ये नंबर होता है कि नहीं होता। तो रूल क्या होता है चेक करने के लिए, डायरेक्टली कोई नंबर थ्री से डिवाइड होता है कि नहीं, आप डिजिट्स प्लस करते हैं, ठीक है। जिस नंबर को हमने चेक करना है उसके डिजिट्स प्लस करते हैं। प्लस करने पर अगर तो कोई ऐसा नंबर आ जाता है हमारे पास जो कि थ्री के टेबल में आता है, इसका क्या मतलब है कि पूरा नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। जैसे थर्टी थ्री तो हमें डायरेक्टली भी पता है, लेकिन कोई कम्प्लेक्स नंबर है उसके लिए रूल बता रही हूँ, तो सुने क्या करेंगे, इसके डिजिट्स प्लस कर देंगे। थर्टी थ्री एक नंबर है, इसके डिजिट्स थ्री प्लस थ्री है, इनको प्लस करें, प्लस करने पे देखते हैं क्या आ रहा है। थ्री में थ्री प्लस करें सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या बोला था, प्लस करें, प्लस करने के बाद देखें कौन सा ऐसा नंबर आ रहा है। अगर तो कोई ऐसा नंबर आ गया जो कि थ्री के टेबल में आ रहा है, इसका क्या मतलब है, नंबर भी पूरा डिवाइड हो जाएगा थ्री से। तो प्लस किया सिक्स आया, थ्री के टेबल में सिक्स आता है तो पूरा नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। इसी तरह अगर आपने वन ट्वेंटी वन को चेक करना है तो इसके डिजिट्स प्लस करेंगे, one plus two plus one क्या आ रहा है, फोर आ रहा है। तो इनको तो प्लस करने पे फोर आएगा, ठीक है। थ्री के टेबल में तो फोर नहीं आता, इसका क्या मतलब है कि पूरा नंबर भी थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा, ठीक है, नहीं होगा। अब ये हो रहा है, ये नहीं हो रहा, तो हम फिर भी यहाँ पे थ्री लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये तो हो रहा है ना। थ्री के टेबल में थ्री आता है, वन ज़ार वन ज़ार, ठीक है। वन ट्वेंटी वन नहीं डिवाइड होता थ्री से, तो हम इसको वैसे ही उतार लेंगे, ठीक है। अगेन हम यहाँ पे थ्री ले सकते हैं कि नहीं ले सकते, तो यहाँ पे देखिए थ्री के टेबल में इलेवन नहीं आता, ठीक है, और वन ट्वेंटी वन को हम पहले चेक कर चुके हैं तो ये भी थ्री से डिवाइड नहीं होता। हम यहाँ पे अब थ्री नहीं ले सकते, फाइव ले सकते हैं तो फाइव भी नहीं ले सकते। फाइव के लिए क्या रूल होता है, किसी भी नंबर का लास्ट डेट ज़ीरो हो या फाइव हो, इसका क्या मतलब है कि वो नंबर फाइव से डिवाइड होता है, ठीक है। ये तो डायरेक्टली भी पता है कि इलेवन जो है फाइव के टेबल में नहीं आता और वन ट्वेंटी वन भी डिवाइड नहीं होता फाइव से, ठीक है। तो हम यहाँ पे फाइव भी नहीं ले सकते, सेवन ले सकते हैं तो सेवन भी नहीं ले सकते, सेवन के टेबल में इलेवन नहीं आता। और सेवन के लिए क्या रूल होता है हमारे पास चेक करने के लिए, जैसे वन ट्वेंटी वन इसको चेक करना है, ये सेवन से डिवाइड होता है कि नहीं होता, तो ये रूल होता है लास्ट डेट में उसी को प्लस कर लें, प्लस करने पे जो आंसर आएगा उसमें से रिमेनिंग को माइनस करते हैं, ठीक है। तो वन में वन प्लस करें टू आता है, टू में से रिमेनिंग मतलब ट्वेल्व को माइनस कर दें तो देखिए हमारे पास क्या आंसर आ रहा है, टेन आ रहा है।
ठीक है। तो हमने सॉल्व किया इस तरह और सॉल्व करने पर टेन आया, सेवन के टेबल में तो टेन नहीं आता, ठीक है। हमारे पास इस तरह सॉल्व करने पे या तो आंसर ज़ीरो आया या तो ऐसा कोई नंबर जो कि सेवन के टेबल में आता है, सेवन का मल्टीपल है, इसका क्या मतलब है कि पूरा नंबर भी सेवन से डिवाइड हो जाना था। लेकिन हमने इस तरह सॉल्व किया कि लास्ट डिजिट में उसी को प्लस किया, प्लस करने पे टू आया, टू में से रिमेनिंग मतलब ट्वेल्व को माइनस किया तो आंसर टेन आया। ऐसा नंबर नहीं आया, या तो ज़ीरो या तो ऐसा नंबर जो कि सेवन के टेबल में आता होता, लेकिन हमारे पास तो टेन आया। इसका क्या मतलब है कि पूरा नंबर भी सेवन से डिवाइड नहीं होगा। इसका क्या मतलब है हम यहाँ पे सेवन भी नहीं ले सकते, ठीक है। नाइन ले सकते हैं तो नाइन के भी लिए भी ये रूल होता है कि डिजिट्स प्लस करें, प्लस करने पर अगर तो कोई ऐसा नंबर आ जाए जो कि नाइन के टेबल में आता है, इसका क्या मतलब है कि वो नंबर नाइन से डिवाइड हो जाएगा। हमने डिजिट्स प्लस किया, प्लस करने पे फोर आया, नाइन के टेबल में तो फोर नहीं आता है, इसका क्या मतलब है ये नंबर नाइन से भी डिवाइड नहीं होगा। और इलेवन का तो हमें डायरेक्टली पता है ये भी नाइन से डिवाइड नहीं होता। अब यहाँ पे हम नाइन भी नहीं ले सकते तो इलेवन ले सकते हैं, तो यस इलेवन ले सकते हैं। इलेवन से ये भी डिवाइड होता है और ये भी होता है, ठीक है। अब इलेवन के लिए क्या रूल होता है हमारे पास कि हम लोगों ने 121 है ना, जैसे इसे चेक करना है तो हम क्या करेंगे कि फ़र्स्ट डिजिट यहाँ पे लिखेंगे, सेकंड को छोड़ देंगे और थर्ड को लिखेंगे, ठीक है। इस तरह इधर माइनस लगाएंगे और जो डिजिट हमने छोड़ दिया था वो यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। वन में वन को प्लस करें टू, टू में से टू को रिमेन माइनस करें तो क्या आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो। तो इस तरह सॉल्व करने पे आंसर ज़ीरो आ जाए या तो कोई ऐसा नंबर आ जाए जो कि इलेवन के टेबल में आता है, इसका क्या मतलब है कि पूरा नंबर भी इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। समझ आए? एक डिजिट लेना है, दूसरे को छोड़ देना है और तीसरे को ले लेना है, ठीक है। और जो हमने छोड़ दिया था उसको यहाँ पे माइनस लिख लेना है और यहाँ पे वो डिजिट लिख देना है। फिर इनको प्लस करना है, सॉल्व करना है, जो आएगा माइनस कर देना उसमें से नेक्स्ट डिजिट को और माइनस करके देखते हैं या तो आंसर ज़ीरो आ जाए या तो ऐसा कोई नंबर जो कि इलेवन के टेबल में आता है तो पूरा नंबर भी इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। अच्छा, फॉर एग्जांपल आपके पास तो यहाँ तो थ्री डिजिट्स हैं, फोर डिजिट्स हों तो उसका क्या करेंगे आप, पहला डिजिट लेंगे, दूसरा छोड़ देंगे, तीसरा लेंगे, ठीक है, और चौथा छोड़ देंगे। फिर जो दो डिजिट छोड़े होंगे वो यहाँ पे लिखेंगे, जैसे टू लिखा है, यहाँ पे एक और डिजिट होता है तो वहाँ भी यहाँ पे हम लोगों ने प्लस करके वो डिजिट लिख देना था और ब्रैकेट क्लोज कर देनी थी। फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करना था, सेंटर में माइनस, इस ब्रैकेट को सॉल्व करना था, देन जो आंसर आना थे उनको सॉल्व करना था, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इलेवन ले सकते हैं क्योंकि दोनों नंबर इलेवन से डिवाइड हो रहे हैं। इलेवन वन ज़ा इलेवन आ गया, इलेवन के टेबल में 121 आता है, इलेवन ज़ा, ठीक है। अ, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अगेन यहाँ पे इलेवन ले सकते हैं तो यस ले सकते हैं, ठीक है, इलेवन ही लेंगे क्योंकि इलेवन प्राइम नंबर है, अपने टेबल में आएगा इसलिए इलेवन ही लेंगे। वन का वन आ गया, इलेवन वन ज़ा वन आ गया। अब हम लोगों ने क्या फाइंड आउट किया, LCM फाइंड आउट किया है तो हम यहाँ पे लिखेंगे LCM of thirty three and one twenty one is equal to इसके जो फैक्टर्स आ रहे हैं वो यहाँ पे लिखेंगे और इनको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, थ्री इलेवन ज़ार कितना होता है, थर्टी थ्री, ठीक है, थर्टी थ्री इलेवन ज़ार कितना होता है, इनको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वन ज़ा थ्री थ्री वन ज़ा थ्री, वन थ्री ज़ा थ्री, वन थ्री ज़ा थ्री, थ्री सिक्स थ्री, थ्री सिक्सटी थ्री आ गया। ठीक है, तो इनको मल्टीप्लाई करने पे थ्री सिक्सटी आ गया। हम क्या कहेंगे, LCM क्या है थर्टी थ्री और वन ट्वेंटी वन का थ्री हंड्रेड सिक्सटी थ्री। तो ये था हमारे पास LCM फाइंड आउट करने का कौन सा मेथड, Division मेथड। ठीक है, बात की जाए LCM by prime factorization method की, तो इसमें और उसमें क्या डिफरेंस होता है। ये LCM by prime factorization method है, मैंने इस पर भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं। ठीक है, अच्छा जी, इसमें हम लोग क्या करते हैं, प्राइम फैक्टर्स ही फाइंड आउट करने हैं, लेकिन अलग अलग नंबर्स के। इसमें क्या किया था, दोनों नंबर्स के इकट्ठे प्राइम फैक्टर्स, दोनों नंबर्स को इकट्ठे लिखा था और उनके प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट किए थे। इसमें अलग अलग नंबर्स के करने हैं, पहले इसके करेंगे देन इसके करेंगे। ठीक है, फिर लिख लेंगे यहाँ पे फैक्टर्स ऑफ जिसके फाइंड आउट किए पहले, और इसके फैक्टर्स यहाँ पे उसके सामने लिख देंगे, फिर फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व लिखेंगे और इसके फैक्टर्स उसके सामने लिख देंगे, फिर LCM ऑफ जिस नंबर के दोनों को फाइंड आउट किया वो यहाँ पे लिखेंगे, फिर जो कॉमन आ रहा है, टू कॉमन आ रहा है उसको एक दफ़ा लिख लें, टू कॉमन आ रहा है उसको एक दफ़ा लिख लें, फिर जो नॉन कॉमन उनको भी लिखना है, लिखने के बाद मल्टीप्लाई करके आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये डिफरेंस होता है LCM by Division मेथड और LCM by prime factorization method में। ठीक है, एक और बात, अगर आप LCM फाइंड आउट कर रहे हैं थर्टी थ्री और वन ट्वेंटी वन का बाय Division मेथड नहीं बल्कि बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, तो भी आंसर यही आएगा। आप करके देख लिया, आप पहले थर्टी थ्री के प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करें, देन वन ट्वेंटी वन के करें, फिर जो कॉमन आ रहा है और उनको लिखें, जो नॉन कॉमन उनको भी लिखें, लिखने के बाद मल्टीप्लाई करके आंसर देखिए तो आपके पास यही आ जाएगा। ठीक है, तो होप सो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा इन दोनों में डिफरेंस क्या है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।